हम लोगों ने note one, note two, note three तक पढ़ लिया पूरा। मतलब नोट मतलब बोले तो ये वेक्टर के लिए कुछ अभी तक का जितनी पढ़ाई किया रिजल्टेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, और ये, ये किसी भी कीमत पे आपको याद रखना चाहिए। याद करने का मतलब बस इतना सा है कि दो तीन बार lecture notes मतलब देखते रहो, देखते रहो, और बार-बार आप lecture notes देखोगे तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, तो मैं नेक्स्ट नोट की बात करता हूँ, नोट नंबर फोर। नोट फोर, चौथा नोट क्या बोलता है? A difference A minus B का मतलब क्या होता है? होता है ए प्लस माइनस बी। इसका मतलब कि वेक्टर ए में हम माइनस बी को ऐड कर रहे हैं, वेक्टर ए में ऐड कर रहे हैं, प्लस का मतलब माइनस बी वेक्टर को, या फिर इसको कई बार सब्ट्रैक्शन भी इसका नाम दिया जाता है, ये सब्ट्रैक्शन भी बोलते हैं, या फिर हम बोलेंगे कि सब्ट्रैक्शन का अपना इंटरप्रिटेशन, चूँकि हमें एडिशन आता है तो एडिशन की तरह ही सोचेंगे कि ए को माइनस बी से रिप्लेस किया। अब बी क्या है? माइनस बी जो होता है ये होता है negative of A, sorry negative of B. Minus B क्या है? Negative of B. Minus B कैसे बनेगा? अगर बी वेक्टर ऐसा दिया है तो माइनस बी वेक्टर कैसा होगा? तो माइनस बी वेक्टर आपको पता होता है कि ऐसा होगा, 180 डिग्री के फेज डिफरेंस पे आ जाएगा, 180 डिग्री अपोजिट। तो ये माइनस का इंटरप्रिटेशन होता है, बेसिक इंटरप्रिटेशन। ये बात आपको समझ में आता है। मैं अगर बोलूं, इस नोट को थोड़ा ढंग से समझिएगा कि अगर आपको बोला जाए कि we have two vectors A and B and angle between A and B is theta, तो आपसे बोला जा रहा है कि find A minus B, find angle between A minus B, find angle between A minus B. तो हमें पता होता है कि हम ए माइनस बी के बीच का एंगल बनाने से मतलब होता है बच्चों कि अभी तो ए और बी ऐसा दिया है, तो हम पहले ए बी के बीच का एंगल थीटा दिया है, तो ए डिफरेंस बी पहले बनाए तो, तो बनाने के लिए देखो क्या ए को ऐसे बना दिया, बी अपना ऐसे था, तो माइनस बी क्या इसी के अपोजिट इधर होगा, ये बी है तो माइनस बी ऐसा होगा ना। चलो ब्लू कलर से मैं बना दे रहा हूँ बी को। अब आप खुद बताइए कि ये एंगल अगर थीटा है तो क्या ये वाला एंगल पाई माइनस थीटा होगा? हाँ बिल्कुल होगा। अब इन दोनों को, माइनस बी भी तो एक वेक्टर है ना, इन दोनों को अगर आपस में देखना चाहो तो इन दोनों का ए डिफरेंस बी का रिजल्टेंट इधर जाएगा, आर वन बोल दो, क्योंकि रिजल्टेंट तो बी से जाता ही है, वो क्या होगा, आर वन होगा A difference B. A plus B का रिजल्टेंट इधर कहीं जाएगा, आर होगा, जो कि होगा ए प्लस बी। इस बात को आप समझना पड़ेगा आपको कि ये ए माइनस बी है और ये ए प्लस बी है, ठीक है। तो ए डिफरेंस बी के बारे में हम लोगों ने जाना। अब इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, ए डिफरेंस, इसका तो मैग्नीट्यूड हमें पता होता है, mod of A plus B तो हमें पता होता है, वो होता है कितना, under root A square plus B square plus two A B cos theta. हाँ इसका भी तो हमें पता ही है, R one equal to mod of A difference B, mod जो होता है ये भी पता होता है अपने को, A square plus B square minus two A B cos theta. इसमें किसी को कोई कष्ट है नहीं, ये भी पता है। तो ये बेसिक आइडिया रहा अपने को सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड कि सब्ट्रैक्शन किस तरह करते हैं। जैसे कि बच्चों मैं आपसे कहूँ कि अपने पास एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है। चलो इधर ही के डायरेक्शन में अपने को सी वेक्टर दे दिया जाए। और पूछा जा रहा है मुझे रिजल्टेंट बताओ। जैसे ये भी, इसका भी मैग्नीट्यूड फोर यूनिट ले लो, इसका भी मैग्नीट्यूड सिक्स यूनिट ले लो, इसका भी मैग्नीट्यूड फोर यूनिट ले लो। ये सिक्सटी डिग्री बोला, इसको भी सिक्सटी डिग्री बोला। Find direction of, find direction of A plus B minus C. अब देखो कैसा भी क्वेश्चन आपको दे दो, इसमें एडिशन भी है, सब्ट्रैक्शन भी है, बस ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन भी इसका हम लोग बहुत ढंग से जानते हैं। ए प्लस बी का मतलब तो ए प्लस बी तो ऑलरेडी है, बट अपने को बी नहीं चाहिए, सी नहीं चाहिए, माइनस सी चाहिए। तो थोड़ा सा चेंज आएगा, थोड़ा सा चेंज क्या आएगा कि ए तो ऐसे बनेगा, बी ऐसे बनेगा, सी को माइनस सी से रिप्लेस कर दो, ये माइनस सी। अब तीनों को जोड़ दिया जाए, तो तीनों को जोड़ना है तो इन दोनों का रिजल्टेंट, ये भी फोर यूनिट है, ये भी फोर यूनिट है, एंगल है वन ट्वेंटी। तो हम लोग पढ़े हैं रिजल्टेंट बीस से जाता है, तो ये सिक्सटी, ये सिक्सटी, तो रिजल्टेंट एक्स एक्सिस के अलोंग ही जाएगा। बोलो भाई, तो ये रिजल्टेंट गया दोनों के अलोंग, तो ये रिजल्टेंट जो आर आया वो ए प्लस बी, इसका लेंथ कितना होगा, टू ए कॉस सिक्सटी, मतलब फोर ही आया, ठीक है। अब ये दोनों आपस में अपोजिट वेक्टर बने, तो ये दोनों अगर आपस में अपोजिट बने तो इधर दोनों के बीच का एंगल एक सौ अस्सी आपको पता होता, सीधा सब्ट्रैक्ट हो जाता। तो ये छः यूनिट लेंथ है, ये चार यूनिट लेंथ है, तो बचा कितना, ये टू यूनिट। हमें क्या, हम तो डायरेक्टली बता सकते हैं ये वेक्टर कितना है, तो हम तो बता ही दे रहे हैं कि ये वेक्टर कितना है। तो अब कोई अगर सोचना चाहे, अगर देखो इसको लिखने का तरीका क्या है, लिखने का तरीका ये माइनस टू आई, चलो आई के टर्म्स में लिखना चाहो तो आंसर तो आ गया। अपने को केवल डायरेक्शन पूछा था तो डायरेक्शन हम बता देते हैं, वेस्ट, आंसर आ गया, ठीक है ना। आंसर पूरा पूरा प्रॉपर वेक्टर इनफैक्ट कितना आया तो माइनस टू आई। अच्छा कोई लिखना चाहे कि अब आई जे के टर्म्स में तो नहीं यूज हुआ है सर, ए बी सी के टर्म्स में आंसर बताइए। तो डायरेक्शन क्या माइनस सी के डायरेक्शन में है, डायरेक्शन क्या माइनस सी के डायरेक्शन में है, तो इसका यूनिट वेक्टर मैग्नीट्यूड दो यूनिट, तो क्या लिख सकते हैं, डायरेक्शन लिख सकते हैं minus C by six, unit vector बन गया, वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया, इंटू मैग्नीट्यूड इसका क्या, ये डायरेक्शन हो गया, मैग्नीट्यूड कितना है दो, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये वेक्टर यानी कितना आया, माइनस सी बाई थ्री, ये A plus B minus C जो आया वो minus C by three simplify करने के बाद आया, क्योंकि माइनस सी ही तो डायरेक्शन ये है, इसी डायरेक्शन में बना है। ठीक है, तो हम कुछ बातों को समझ रहे हैं धीरे धीरे। सब्ट्रैक्शन की बात, एक छोटी सी बात, स्पेशल पॉइंट्स जो हम लोग याद किए थे वो सब्ट्रैक्शन में भी याद रहे तो कोई बुराई नहीं है उसमें। जैसे कि स्पेशल केस हम लोगों ने पढ़ा था, स्पेशल केस क्या था कि अगर दो वेक्टर ए और बी हो, mod A equal to mod B होता है, तो रिजल्टेंट जो होता है वो हमेशा बीच से जाता है, रिजल्टेंट जो होता है वो हमेशा बीच से जाता है। तो ये भी एंगल थीटा बाई टू होता है, ये भी एंगल थीटा बाई टू होता है, ये पूरा एंगल थीटा है, जिसकी वैल्यू होती है, इसका मैग्नीट्यूड जो होता है, ये रिजल्टेंट है, इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, इसका मैग्नीट्यूड होता है two equal to A naught बोल दे सबको, two A naught cos theta by two. Similarly A difference B की बात करें, ए डिफरेंस बी की बात करें जिसको आर वन कॉल कर रहे हैं, <clears throat> तो वो कैसा दिखेगा? तो भाई वो तो आपको पता है कि ये अगर हम ए बोल रहे हैं तो ये बी आएगा, माइनस का बी, इन दोनों को जोड़ने की बात हो रही है क्योंकि बी, सॉरी ए इधर है कुछ, तो ए डिफरेंस बी बनाना है ना, तो बी इसको बोल रहे हैं, तो ए ये है, बी तो ये है, तो माइनस बी इधर आएगा, तो इन दोनों को जोड़ना है क्योंकि इधर तो बी है, अब इसका रिजल्टेंट इधर आया तो ए डिफरेंस बी, इन दोनों को अगर जोड़ोगे तो ए माइनस बी आएगा, तो वो इधर ही जाएगा, जिसको कुछ आर वन बोल रहे हैं। और अगर ये दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है तो बचा हुआ जो एंगल है, ध्यान से देखो, पाई माइनस थीटा, तो इसका आधा, इसका आधा pi minus theta by two, ये भी pi minus theta by two, बीच से निकलेगा और वो मैग्नीट्यूड कितना होगा आर वन का, टू ए नॉट, क्योंकि वो तो दोनों बराबर ही हैं, कॉस जो एंगल था थीटा बाई टू उसकी जगह pi minus theta by two बन जाएगा, मतलब क्या बन जाएगा, pi minus pi by two minus theta by two, यानी मॉड आर वन कितना आ जाएगा, two A naught sine theta by two. ऐसे याद रखो, ठीक है, ऐसे याद रखने में कोई बुराई है नहीं, ये रिजल्ट की बात है। अब जैसे एक आध केस हम आपको बताएं इसमें एग्जांपल, एक वेक्टर ऐसे है, एक वेक्टर ऐसे है, ए और बी। ए प्लस बी की वैल्यू कितना आएगा, mod A equal to mod B. आपको पता होगा कि ये दोनों अगर लेंथ बराबर है तो ये क्या बनता है, स्क्वायर बन जाता है। ये कितना है, ये ए, ये बी, ये भी बी, ठीक है ना। ये क्या बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा। ये स्क्वायर बन गया तो ये एंगल 45, ये भी 45, ये लेंथ कितना हो जाएगा, A A A root A naught root two. और अगर ए डिफरेंस बी की बात करने जाएंगे तो ए तो ऐसे है, बी नीचे आ जाएगा, माइनस का बी, रिजल्टेंट इधर जाएगा, तो ये भी देखो स्क्वायर ही बनेगा, माइनस बी और ये ये है, तो ये भी वैल्यू देखो कितना आ जाएगा, two A naught sine forty five बन जाएगा, वन बाई रूट टू, अभी भी ए नॉट रूट टू। ठीक है, सब्ट्रैक्शन हमें समझ में आ गया, सब्ट्रैक्शन के स्पेशल केसेस हैं, रिजल्ट बेटा याद रखना है कि ए डिफरेंस बी का मैग्नीट्यूड क्या होगा। ये छोटी-छोटी बातें हैं जो हमें याद रखनी चाहिए। आगे की बातें हम धीरे-धीरे ए डिफरेंस बी हो गया। ए डिफरेंस बी में कुछ स्पेशल केसेस थे जो कि हम लोग याद कर लिए हैं, ठीक है। अब बात रही ए प्लस बी के बारे में भी हम लोगों ने रिजल्टेंट देख लिया, ए डिफरेंस बी का भी रिजल्टेंट देख लिया, ठीक है। और हमें लग रहा है ज़्यादातर सारे केसेस लगभग लगभग हो चुके हैं स्पेशल केसेस, ठीक है। और अगर आपको मैं कुछ न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे वो आपको असाइनमेंट DPP पे मिल जाएंगे, ठीक है।